अब यह एक रंग का डिजैन है इसे आप बच्चेयों के स्वेटर में जैन स्वार्टर में या कार्डिगन में किसी में भी डाल सकते हैं इसके लिए हम मैंने 36 फंदे डाले हैं अब और दो सलाई प्लेन बुन ली है पहला फंदा भी ना पुनाओ उताग लिया और तागा आगे करकर चार फंदे उल्टे एक लो तीन चार अब सीधा तागा करके फली बनाते वे दो का एक अब तागा आगे करके जाली बनाते वे एक फंदा बनेंगे तागा आगे करके फिर हम दो का एक बनाएंगे अब इस फंदे के दोनों तरफ एक एक जाली बन गिया है अब साथ उल्टे एक दो तीन चार पाँच छे साथ अब तागा सीधा करके फिर दो का एक बनाए जाएगा तागा आगे करके फिर पहले की तरह ही जाली बनाते वे उसी तरह ये सिलाई पूरी की जाएगी यह पहली सिलाई हमारी पूरी हो गई है अब दूसरी सिलाई करनी है हमें तो इसमें जो उल्टे फंदे हैं वे उल्टे बुने जाएंगे और जो सीधे फंदे हैं वे सीधे बुने जाएंगे यह उल्टी सलाई हमने पूरी कर लिया है यह उल्टे पर उल्टे है और सीधे पर सीधे बुने गए है अब यह तीसी सलाई है इसमें पहला हमने विना बुना उतार लिया और जब है हमने चार उल्टे लिये थे तीन उल्टे बुने जाएंगे एक दो तीन इस फंदे बें हमने दो का एक करा था तो यह तागा सीधा करते वे यह फंदा उपर रखते वे इस तरह हम दो का एक करेंगे यह इस तरह सिधी फली बनती चली जाएगी अब तागा आगे करके यह सिधा बनेंगे यह जाली पड़गी और एक यह फंदा दो और यह तिन इतागा आगे करके यह फली बनाते वे इस तरह यह फंदा उपर रखते वे दो का एक करेंगे और अब पांच उल्टे होएंगे एक दो तीन चार पांच अब तागा सीधा करके ये फंदा उपर रखते वे दो का एक अब तागा आगे करके जालिग बनाते वे तीन सीधे एक दो तीन अब ये तागा के ये दो का एक जालिग बनाते वे इस तने ये सिलाई पुरी की जाएगी ये हमने उल्टी सिलाई पुरी कर लिया है इस सिलाई में उल्टे पर उल्टे और सीधे पर सीधे किये है अब ये हमारी 25 लाई है पहला फंदा हमने बिना बना उतार लिया और तागास आगे करके दो उल्टे और ये फंदा फली का फली बनाते वे इसका दो का एक इधर से इस तरह दो का एक और ये तागा अगे करके जाली बनाते वे अब ये दो तीन चार पांच पांच फंदे हो गए फिर जाली बनाते वे ये तागा अगे करके ये दो का एक पहले इसमें हमने साथ फंदे उल्टे किये थे टीस स्लाई में हमारे पांच फंदे रह गए और अब ये तीन फंदे रह जाएंगे और जब उल्टी सलाई करने के बाद एक सिधी सलाई होएगी छटी सलाई उसमें ये एक फंदा रह जाएगा और इसके दो फंदे बढ़ जाएंगे जाली के साथ ही और उल्टी सलाई उसी तरह उल्टे पर उल्टे और सीधे पर सीधे होईंगे अब हमने इसकी तीन सलाई पूरी कहीं है इसमें उल्टी सलाई में उल्टी पर उल्टे सीधे पर सीधे और सीधी सलाई में यह उल्टे फंदे घटाते वे इधर से इधर से दोनों तरफ चे और जाली की साथ यह सीधे बढ़ाते वे बुनिया है अब यह उल्टा फंदा एक रह गया है अब आगे का डिजैन हम यह सीधा यह उल्टा फंदा था यह भी अब सीधा बुना जाएगा यह तीन सीधे एक दो तीन चार हमने यह चार फंदे बुन लिया है अब हम यह जितने जाली है एक दो तीन चार तो इन में से इस तरह करके फंदा उठाएंगे एक अब इस तरह बुनते वे एक दो जि denken ही भेवड़ा इस प्रावज वे पर चरता नी में से Bennे खिपगगी। एप चार ये चार जाली में से चार फंदे बन उठा ली है अब एक ये बीच का फंदा ये बुन लिया है अब चार जाली इदर की है अब चार फंदे इस तरह ही इदर से उठाए जाएंगे एक दो तेन चार चार इदर से और चार इदर से हमने आठ फंदे उठा लिया है अब ये चार फंदे जाली के बचेवे ये बुन लेंगे सीधे एक दो तीन चार और तीन ये फंदे ये भी सीधे बुने जाएंगे तीन ये और चार ये इसी तरह बुनकर ये चार बुनकर फिर इसी तरह फंदे उठाए जाएंगे यह हमारी सलाई पूरी हो गई है हमने इसमें आठ आठ फंदे उठाए है तो हर चेद में से एक फंदा उठाते वे आठ आठ बढ़ गए अब उल्टी सलाई में हम जो इसके अपने फंदे हैं वे सारे उल्टे बुने जाएंगे आठ चेद अब इसमें यह आठ फंदे उठाए वे हैं और एक बीच का फंदा बुना था वो नो एक दो तीन चार और एक यह बीच का फंदा बुना वो पाच चेद आठ नो फंदे हो गए अब इनका नो का हम इस तरह एक करेंगे अब हम इसके बीच के ग्यारा फंदे इस सारे उल्टे उल्टे इस तरह बुन लेंगे और पाच फिर वो इन नो पंदे आगे नो का एक इसी तरह बुनते वे एक इस लएग को पुरी करेंगे यह चार पांच छे साथ आठ नो यह नो का एक है कि इसकी और फिर यह सारी बुनते वे इसी तरह यह स्लाई पूरी की जाएगी यह उल्टी स्लाई हमारी पूरी हो गई है अब हम इसको डूर सी डिप भी सू करेंगे तो यह पहला पंदा विनाबुना उतर गया है और यह पहले यह एक पंदा उल्टा बचा था अब इससे सीधा कर लिया है अब इसको जाली बनाते वे इसले बुना जाएगा और यह फली का पंदा है इसको इस तरह दो का एक करते वे जाली बनाते वे दो का एक करेंगे और ये जो डिजाइन के पंदें हैं साथ अब इनको उल्टे कर देंगे एक, दो, दिन, चार, पांच, छे, साथ, ये साथ उल्टे हो गए हैं अब ये फली का फंदे को पर रखते वे दो का एक एक, और जाली बनाते वे, ये फिर उसी तरह स्लाइप फूरी रिपीट की जाएगी एदो का, एक, बस फिर इसी तरह ये गटते चले जाएंगे, ये बढ़ते चले जाएंगे और जब यह उल्टे फंदा एक रह जाएगा तो इसी तरह बुनाई रिपीट होईगी जाली में से इस तरह फंदे उठाकर इसी तरह नोका एक किया जाएगा